नमस्कार, मैं Prahlad Kumar Meena, associate professor, political science, BSR government arts college Alwar. इस एक क्लास में आप सभी का स्वागत है। यह video BA part first paper second के लिए तैयार किया गया है। प्लेटो ने कौटिल्य के संदर्भ में हमने पहले के वीडियो में उसके जीवन परिचय, राजा के कार्य व अन्य चैप्टरों के बारे में चर्चा की है। कौटिल्य द्वारा राज्य के उत्पत्ति और राज्य के सप्तांग सिद्धांत संबंधी विचार उसी प्रकार के हैं जो मनु ने मनुस्मृति में बताए हैं। वो राजा के राजा या स्वामी और इसको सप्तांग सिद्धांत में केवल राज की उत्पत्ति को छोड़कर मनुस्मृति में मनु ने राज की उत्पत्ति का दैवीय सिद्धांत बताया है। लेकिन कौटिल्य ने या आचार्य या आचार्य विष्णुगुप्त ने स्पष्ट कहीं भी राज की उत्पत्ति का कोई सिद्धांत नहीं दिया है। लेकिन अर्थशास्त्र में यत्र कहीं कहीं यत्र तत्र जो भी विचार उसके हैं उनसे यही लगता है कि वो दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति का नहीं मानता है और वो सामाजिक समझौता सिद्धांत को ही राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत बताता है। और जिस प्रकार से मनु ने बताया सप्तांग सिद्धांत, उसी प्रकार से आचार्य विष्णुगुप्त ने बताया है सप्तांग सिद्धांत। राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड व मित्र। और इसी प्रकार के प्रकार से शुक्र नीति में शुक्र जो तीसरा विचारक है भारतीय राजनीति विचारकों में, उसने भी सप्तांग सिद्धांत के यही सात अंग बताए हैं जो मनुस्मृति में मनु द्वारा बताए गए हैं। कौटिल्य राज्य की तुलना मानव शरीर से करता है। मतलब जिस प्रकार से मानव शरीर कई अंगों से मिलकर बना है, उसी रूप से सावयव सिद्धांत की बात कौटिल्य अपने अर्थशास्त्र में करता है।
इस शरीर रूपी राज्य में राजा सिर के समान है। अमात्य को वो आँख के आँख आँख कहते हैं। सुहर्त या जनपद को कान कहते हैं, कोष को मुख कहते हैं और दंड को मन कहते हैं, दुर्ग को हाथ कहते हैं और राष्ट्र को पैर मानते हैं। इस प्रकार से जो ये सात प्रकृतियाँ हैं, स्वामी, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड और मित्र। कौटिल्य द्वारा भी इन्हीं आधारों पर राज्य का सप्तांग सिद्धांत अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र में बताया है। इस वीडियो में हम खास तौर से जो चर्चा करेंगे वो गुप्तचर व्यवस्था और उनके योगदान के संदर्भ में करेंगे, क्योंकि राज्य की उत्पत्ति की होने के बाद राजा के बहुत सारे दुश्मन हो जाएँगे, उनकी गतिविधियों को जान, जानने के लिए गुप्तचरों की व्यवस्था की बात कौटिल्य अपने अर्थशास्त्र में करता है। कौटिल्य दूतों की गतिविधियों तथा दूसरे राज्य की नीतियों व कार्यों की निरंतर जानकारी एकत्रित करने के लिए गुप्तचर व्यवस्था की व्यवस्था करता है। गुप्त दृष्टि रखने वाले स्त्री पुरुष को गुप्तचर कहता है। अर्थशास्त्र के दो अधिकरण, विनयाधिकारिक और ग्यारहवां अधिकरण संघव्रत में गुप्तचर व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। विनयाधिकारिक में राजा द्वारा नियुक्त व संघव्रत में कूटनीति संबंध तथा विदेशी विजित विदेशी राज्यों के व्यवहार के संदर्भ में स्पष्ट रूप से गुप्तचर व्यवस्था का उल्लेख कौटिल्य द्वारा किया गया है। जिस प्रकार एक अच्छी सा, शासन व्यवस्था के लिए योग्य, अनुभवी एवं विद्वान व्यक्तियों के परामर्श की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार स्वयं अपने राज्य एवं मित्र अथवा शत्रु के राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए योग्य गुप्तचरों की आवश्यकता होती है। राजा को रात्रि के प्रथम भाग में गुप्तचरों से मिलना तथा रात्रि के सातवें भाग में गूढ़ वार्ता पर विचार करना चाहिए, इस तरह की बात भी कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में बताई है। कौटिल्य गुप्तचरों को दो वर्गों में विभाजित करता है या दो भागों में बांटता है। पहला है अभ्यंतर, जो गुप्तचर मंत्री तथा उच्च अधिकारियों के घर में रहकर उनके क्रियाकलापों की जानकारी को राजा को देते हों, वह अभ्यंतर गुप्तचर कहलाता है। यानी कि जो षड्यंत्र आज भी होते हैं, पहले भी होते थे हैं होते थे, जो राजा के मंत्री और उच्च अधिकारी हैं, अगर वो राजा के खिलाफ कोई षड्यंत्र रच रहे हैं तो उनके घरों में रहने, रहकर उनके गुप्त जानकारी प्राप्त करने वाले गुप्तचरों को अभ्यंतर का नाम कौटिल्य द्वारा दिया गया है। और दूसरा जो वर्ग गुप्तचरों का बताया है वो है बाह्य, जो गुप्तचरों द्वारा दूसरे स्थान पर जाकर राजकीय कर्मचारियों के कार्यों एवं प्रतिनिधियों प्रतिनिधियों पर नज़र रखता हो, वो बाह्य गुप्तचर कहलाता है। गुप्तचरों के प्रकार संस्थागत गुप्तचर और सत्रीय या भ्रमणशील गुप्तचर। ऊपर दो वर्ग बताए हैं और उन वर्गों में भी गुप्तचरों के प्रकार संस्थागत गुप्तचर और सत्रीय या भ्रमणशील गुप्तचर दो इनके प्रकार बताए हैं। अब संस्थागत गुप्तचरों को कौटिल्य ने पांच प्रकार बताए हैं: कापटिक, उदयस्थित, गृहपतिक, वैदेहिक और तापस। ये पांच प्रकार के जो गुप्तचर हैं वो संस्थागत हैं। संस्थागत का मतलब एक जगह स्थिर रहकर किन्हीं गुप्त चीज़ों को समझकर राजा तक उनकी सूचना पहुंचाने का काम जो करते थे, एक स्थान पर रहकर ही वो संस्थागत गुप्तचर कहलाते थे। पहला है कापटिक। दूसरों के गुप्त रहस्यों को जानने वाला दबंग तथा विद्यार्थी वेश में रहने वाला गुप्तचर कापटिक कहलाता है, क्योंकि विद्यार्थी वेश में जो रहता है वो उस पर कोई शक नहीं करता है और वो गुप्त रहस्यों की जानकारी प्राप्त करके राजा तक पहुंचा पहुंचाता है, उसे कापटिक कहा गया है। उदय स्थित दो संस्थागत गुप्तचरों का दूसरा प्रकार है, वो है उदय स्थित। संन्यासी वेश में रहकर अपने शिष्यों सहित कृषि, पशुपालन तथा व्यापार होने वाले स्थानों पर रहकर अपना कार्य करने वाले गुप्तचरों को उदय स्थित कहा गया है। मतलब जहाँ पशुओं का मेला लगता हो, कृषि का व्यापार होता हो, वहाँ संन्यासी वेश में रहकर स्वयं तथा अपने शिष्यों के साथ वहाँ स्थायी रूप से डेरे या मेले के टाइम या जो उनका व्यापार का जगह थी वहाँ रहकर जो सूचना एकत्रित करते थे, उनको उदय स्थित गुप्तचर के रूप में कहा गया है। तीसरा जो संस्थागत गुप्तचर का प्रकार है वो है गृहपतिक। बुद्धिमान, पवित्र हृदय, गरीब किसानों के बीच में रहकर कृषि कार्य के निर्धारित की गई भूमि में जाकर उदय स्थित की का कार्य करने वाला गुप्तचर गृहपति कहलाता है। मतलब जो बुद्धिमान हो, बुद्धिमान तो सारे ही गुप्तचरों को होना चाहिए, लेकिन गृहपति के जो गुप्तचर का प्रकार है उसमें वो कहता है कि पवित्र हृदय हो, गरीब और किसान वेश में रहने वाला हो और बुद्धिमान हो, वो उसको निर्धारित की गई भूमि में जाकर उसी स्थिति का कार्य करने वाले गुप्तचर गृहपति कहलाता है। वैदेहिक बुद्धिमान निर्धन तथा गरीब व्यापारी के वेश में रहकर व्यापार द्वारा होने वाले कार्यों व स्थानों की जानकारी प्राप्त करने वाला गुप्तचर वैदेहिक गुप्तचर कहलाता है। और जो पांचवा प्रकार का संस्थागत गुप्तचर है वो है तापस, जो सिर का मुंडन करवाए हुए हो अथवा अपनी जटा बढ़ाए हुए हो कि ये व्यक्ति राजा के लिए कार्य करने वाले उसे तापस गुप्तचर कहते हैं। ये साधु माने गए हैं या साधु वेश में रहने वाले माने गए हैं। ये गुप्तचर ऐसे स्थानों पर पहुँच जाते थे जहाँ दूसरे गुप्तचर या अन्य व्यक्ति नहीं पहुँच सकते थे, क्योंकि साधुओं के प्रति प्राचीन काल से ही मनुष्य में बड़ा आदर भाव होता था, इसलिए उनको कहीं भी आने जाने से कोई नहीं रोकता था और उन पर सहज ही लोग विश्वास कर लेते थे। तो वो चाहे जटा बढ़ाए हुए हो, चाहे मुंडन करवाए हुए हो, वो ऐसे स्थानों पर पहुँचते थे जहाँ दूसरे व्यक्ति नहीं पहुँच सकते थे, उनको तापस गुप्तचर कहा गया है। इस प्रकार से संस्थागत गुप्तचरों में पांच प्रकार बताए: कापटिक, उदयस्थित, गृहपतिक, वैदेहिक और तापस। और जो दूसरा प्रकार गुप्तचरों का बताया है वो वर्ग बताया है सत्री या भ्रमणशील। मतलब सत्री या भ्रमणशील का मतलब हुआ जो घूम घूम के जगह जगह जा जा जाकर गुप्त चीज़ों का, गुप्त बातों का रहस्य जाने, वो भ्रमणशील या सत्री गुप्तचर के रूप में माना गया है। <coughs> सत्री ऐसे गुप्तचरों को बाल्यकाल से ही ऐसे गुण सिखाए जा, जाती थी। ये ज्योतिषी के वेश में रहते थे। ज्योतिषियों से भाग्य के बारे में जान जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रत्येक व्यक्ति, चाहे अधिकारी हो अथवा सामान्य प्रजाजन, ज्योतिषों को अपने घरों में बुलाते हैं और ऐसे गुप्तचर किसी भी घर में घुसकर लोगों के भेद जान सकते हैं। भ्रमणशील जो ज्योतिषी के वेश में रहता हो, ज्योतिषी आज भी वर्तमान समय में भी घर घर में जाते हैं और वो अपने ज्ञान द्वारा उनको प्रभावित करके उस घर की या उसके गुप्त बातों का रहस्य जान का जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें चाहे अधिकारी हो चाहे सामान्य प्रजा हो। दूसरे प्रकार का जो क्षत्रिय या भ्रमणशील गुप्तचर है वो भिक्षुकी। जो स्त्री वेश में या वृद्ध स्त्री जो ब्राह्मण वर्ण की हो, जो अंतःपुर या रनिवास में सम्मान प्राप्त हो, जिसका मुख्य अमात्यों के घर में आना जाना हो, ऐसे गुप्तचर को भिक्षुकी कहा जाता है। भिक्षुकी सामान्य तौर पर स्त्रियों को या वृद्ध स्त्रियों को बनाया जाता था जो ब्राह्मण वर्ण की होती थी। वो रनिवास में जिसको अंतःपुर कहा गया है और के घरों में जिसका आना जाना हो, उच्च अधिकारी जो राज्य के कार्यों को करने में राजा की मदद करते हैं उनके घर में आना जाना हो, उनसे सम्मान प्राप्त कर, कर किए हुए हों, ऐसे गुप्तचरों का आना जाना अधिकारियों और रनिवास में आना जाना रहता था। और वो क्योंकि षड्यंत्र राजा के प्रथा थी कि कई कई रानियाँ होती थी, वो आपस में भी षड्यंत्र करके और राजा को नुकसान पहुँचाने की योजनाएँ बनाती रहती थी, अधिकारी उनका साथ देते थे। इसलिए ऐसे भिक्षु की गुप्तचरों जो स्त्री वेश में रहकर रनिवास और अधिकारी या सामान्य जन को जनों के बीच में जाकर अपने जानकारी प्राप्त करे और राजा तक पहुंचाए, ऐसे गुप्तचरों को भिक्षुकी गुप्तचर कहा गया है। तीक्ष्ण, तीसरे प्रकार का जो क्षत्रिय या भ्रमणशील गुप्तचर है वो है तीक्ष्ण। देश में रहने वाले ऐसे व्यक्तियों को जो धन के लिए अपने प्राणों की भी परवाह न करके हाथी, शेर, सांप से भी संघर्ष करने को तैयार रहते हों, उसे तीक्ष्ण गुप्तचर कहा गया है। तीक्ष्ण गुप्तचर वह गुप्तचर है जो अपने धन के लिए अपने प्राणों की बलि देने वाला होता होता है और वो किसी के बारे में भी जानकारी प्राप्त करने के लिए अपने प्राणों की आहुति भी दे सकता है। उसे धन, केवल धन चाहिए होता है, उसे तीक्ष्ण गुप्तचर कहा गया है। रसद, रसद का अर्थ है जहर देने वाला। अपने बंधुओं या परिवार से भी स्नेह न रखने वाले क्रूर प्रवृत्ति के आलसी स्वभाव वाले व्यक्ति को कौटिल्य ने रसद या जहर देने वाला कहा है। ऐसे गुप्तर गुप्तचर राजा के कहने पर किसी का भी वध कर सकते थे या किसी को भी मार सकते थे। ऐसे इस प्रकार से, क्योंकि बिना गुप्तचरों के, बिना जैसे वर्तमान समय में सीबीआई, सीआईडी इत्यादि गुप्तचर एजेंसियाँ हैं, रॉ जैसी संस्थाएँ हैं, वो आंतरिक और बाह्य विदेशी और स्वयं के राज्य के अधिकारियों की और विदेशी विदेशी शत्रु मित्रों की जानकारी, गुप्त जानकारियों के रहस्य जानने के लिए वर्तमान राजनीतिक व्यवस्था में भी गुप्तचरों का बड़ा महत्व है। कौटिल्य ने इस प्रकार से अपने ग्रंथ में गुप्तचरों की व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया है। और अंत में हम बात करेंगे कौटिल्य के योगदान की। भारतीय राजनीतिक चिंतन का पिता, पहला योगदान है भारतीय राजनीतिक चिंतन का पिता। वैसे तो भारत राजनीति विज्ञान का जनक या पिता अरस्तु को कहा जाता है, लेकिन भारतीय राजनीति का अगर कोई जनक है तो वो आचार्य विष्णुगुप्त को माना गया है या कौटिल्य को माना गया है। जिस प्रकार प्लेटो और अरस्तु को पाश्चात्य जगत में राजनीतिक चिंतन का पिता मानते हैं, उसी प्रकार भारतीय राजनीतिक चिंतन में कौटिल्य को भारतीय राजनीतिक चिंतन का पिता माना जा सकता है, क्योंकि उसने यथार्थवादी दृष्टिकोण अपनाते हुए राजनीति की व्यवस्था की है। जिस प्रकार अरस्तु ने प्लेटो के आदर्शवादी राजनीतिक व्यवस्था को यथार्थवादी व्यवस्था में अपने ग्रंथ पॉलिटिक्स में बताया, उसी प्रकार से आचार्य विष्णुगुप्त ने अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र में यथार्थवादी दृष्टिकोण को अपनाकर राजनीति की व्यवस्था की है। दूसरा योगदान भारतीय राजनीतिक साहित्य को मिटने से बचाना। अर्थशास्त्र में केवल कौटिल्य के विचारों का ही संग्रह नहीं मिलता, अपितु उसके पूर्व के आचार्यों एवं संप्रदायों के विचारों की झलक भी मिलती है। इस प्रकार राजनीतिक साहित्य को परंपरागत रूप से प्रचलित रखा है। अर्थशास्त्र में जो विवरण कौटिल्य द्वारा बताया गया है, वो स्वयं अपने ही विचारों का नहीं, उसके पूर्व के आचार्यों या बुद्धिमान दार्शनिकों या संप्रदायों के विचारों की झलक भी उसके ग्रंथ में मिलती है। इसलिए भारतीय साहित्य को मिटने से उसने बचाया है। ये भी बहुत बड़ा योगदान कौटिल्य का या आचार्य विष्णुगुप्त का माना गया है। तीसरा जो योगदान है, व्यवहारिक राजनीति की प्रेरणा। कौटिल्य आदर्शवादी नहीं, यथार्थवादी चिंतक हैं। वह वस्तुतः शासन संचालन एवं प्रशासनिक व्यवस्था तथा कूटनीति का प्रेरणा था। उसने शक्ति संतुलन, विदेश नीति का यथार्थ उल्लेख अपने ग्रंथ में किया है। व्यवहार में जो प्रशासनिक व्यवस्था, शासन संचालन के लिए जो कूटनीति का इस्तेमाल होता है और विदेश नीति के का जो मंडल सिद्धांत के बारे में संचालन किस प्रकार से किया जाना है, उन सब के प्रेरणा के रूप में उन्होंने व्यवहारिक दृष्टिकोण अपनाया। इसलिए उसको राजनीतिक व्यवहारिक राजनीति का प्रेरणा भी माना जाता है। चौथा जो योगदान है, धर्म राजनीति का पृथक्करण। अर्थशास्त्र के प्रथम अधिकरण विनयाधिकारी के दूसरे अध्याय में धर्म राजनीति को पृथक मानकर विवरण दिया है। विधाओं को चार भागों में बांटकर ही, बांटना ही धर्म और राजनीति को पृथक करना है। चार विधाएँ हमने पहले भी इसका, पहले के वीडियो में ज़िक्र किया है। ज्ञान की चार शाखाएँ, चार विधाएँ बताई हैं। त्रयी, वार्ता, आन्वीक्षिकी और दंडनीति। त्रयी में वेद, वेदांग के ज्ञान, आध्यात्मिक विषयों को शामिल किया गया है। दूसरी जो ज्ञान की शाखा है या विद्या, विधा है, वो वार्ता। कृषि, पशुपालन, व्यापार, उद्योग धंधों को शामिल किया गया है। आन्वीक्षिकी यह मापदंड है जिसके द्वारा मानव के नैतिक भौतिक उद्देश्यों के लिए किए जाने वाले प्रयत्नों का संतुलन किया जाता है। और अंत में है दंड नीति। मनुष्य के जीवन में लौकिक व पारलौकिक जीवन तथा त्रयी वार्ता व आन्वीक्षिक आन्वीक्षिकी में भली भांति संतुलन और क्रियान्वयन के लिए, क्रियान्विति के लिए दंड नीति उत्तरदायी है। अगर दंड नहीं होगा तो ज्ञान की ये तीन शाखाएँ किसका कोई अर्थ नहीं रह जाएगा। अतः उसने अपने व्यवहारिक दृष्टिकोण के आधार पर राजनीति को धर्म से अलग किया। ये भी उनका बहुत बड़ा योगदान माना गया है। नंबर पाँच जो उनके योगदान के रूप में महत्वपूर्ण है, भारत को एक केंद्रीकृत शासन व्यवस्था प्रदान की। जो भारत छोटे-छोटे जनपदों में बटा हुआ था, आपस में युद्ध और संघर्ष करते रहते थे, उनको सबको एक केंद्रीय शासन व्यवस्था के अंतर्गत उनको विजित करके शामिल किया और एक केंद्रीकृत शासन व्यवस्था प्रदान की। ये बहुत बड़ी then Bharat के लिए कौटिल्य की मानी गई है। प्राचीन भारत अनेक छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त था तथा राज्य व समाज में मत्स्य न्याय प्रचलित था। मत्स्य न्याय मतलब जैसे समुद्र में बड़ी मछली छोटी मछली को अपना निवाला बना लेती है या उसको खा जाती है या उसको समाप्त कर देती है या मार देती है, उसी प्रकार से ताकतवर लोग निर्बल व्यक्तियों का शोषण करते थे, उनके साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार करते थे। लेकिन कौटिल्य ने अपने यथार्थवादी दृष्टिकोण से राज्य व समाज से मत्स्य न्याय को समाप्त करके एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की तथा एक सुसंगठित शासन व्यवस्था भारत को दी। और ये बहुत बड़ी then अरस्तु द्वारा भारतीय राजनीति को मानी गई है।
कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक ऐतिहासिक वस्तु है, ये भी उनका बड़ा योगदान है। इस ग्रंथ की जानकारी 1905 में डॉक्टर आर श्याम शास्त्री ने की और 1914 में इसका हिंदी में संकलन किया। तभी से न केवल भारत में अपितु संपूर्ण संसार में चर्चा के विषय बन गई, क्योंकि इसमें आदर्शवादी नहीं अपितु यथार्थवादी दृष्टिकोण मिलता है। इसलिए ये केवल भारत में ही नहीं, विदेशी राजनीतिक दार्शनिकों के लिए और अन्य दूसरे विद्वानों के लिए भी, केवल राजनीति ही नहीं अन्य दूसरे व्यवहारिक राजनीतिकों राजनीति दार्शनिकों के लिए भी ये ऐतिहासिक वस्तु मानी गई है। ये भी बहुत बड़ा योगदान कौटिल्य का माना गया है। और लोक कल्याणकारी अंतिम जो उनका योगदान है, लोक कल्याणकारी राज्य का समर्थन। यद्यपि कौटिल्य राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था स्थापित करता है, लेकिन राजा को निरंकुश न मानकर समाज का सेवक मानता है तथा राजा के कार्यों में प्रजाहित को महत्वपूर्ण स्थान दिया है। और इस संदर्भ में वो कहता है कि जो राजा अपने प्रजा का ख्याल नहीं रखेगा, प्रजाहित के कार्य नहीं करेगा, उसको नरक भोगना पड़ेगा और प्रजा उसके खिलाफ विद्रोह करके उसको राज, राजा के पद से मुक्त कर देगी, क्योंकि राजा या राज्य की उत्पत्ति समझौते के द्वारा कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र ग्रंथ में बताई है। निष्कर्ष रूप में कह सकते हैं कि जो कार्य पाश्चात्य राजनीति में अरस्तु, मैकियावेली, बेकन ने मिलकर किया, भारत में वही कार्य अकेले चाणक्य या आचार्य विष्णुगुप्त या कौटिल्य ने करके दिखाया है। कौटिल्य की विदेश नीति के सिद्धांतों को आज की अंतर्राष्ट्रीय स्थिति तथा समस्याओं के समाधान में उपयोगी माना जाता है। इस प्रकार से कौटिल्य भारतीय राजनीति विज्ञान के जनक हैं और न केवल राजनीतिक रूप से बल्कि सामाजिक, आर्थिक, वैदेशिक यानी कि विदेशों के साथ संबंधों में, इन सब में उनका महत्वपूर्ण योगदान भारतीय राजनीति या राजनीतिक विचारकों के रूप में उनको हमेशा याद किया जाएगा। उनका योगदान बहुत महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम दूसरे राजनीतिक विचारक के बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद। घर में रहें, सुरक्षित रहें, हमेशा घर से बाहर निकलते समय मास्क का प्रयोग करें। एक बार पुनः आप सभी का धन्यवाद।